यूपी के जनपद शाहजहांपुर में थाना सिधौली पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। मुखबिर की सूचना पर सिधौली पुलिस ने गरगैया मोड़ से दो तस्करों को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से 390 ग्राम फाइन क्वालिटी की अफीम बरामद की गई है, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत करीब 40 लाख रुपए बताई जा रही है। वहीं आपको बताते चले कि जनपद के पुलिस अधीक्षक यश आनंद द्वारा मादक पदार्थों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत आज सिधौली पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है, जहां पर सिधौली पुलिस ने थाना क्षेत्र के गरगैया मोड़ से पलमेंद्र सिंह निवासी निगोही व दिनेश निवासी हमजापुर निगोही को गिरफ्तार किया है, जिनके पास से 390 ग्राम फाइन क्वालिटी की अफीम बरामद की गई है, जिसकी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत करीब 40 लाख रुपए बताई जा रही है। पकड़े गए अभियुक्तों ने बताया है कि हम निगोही के किसी व्यक्ति से अफीम को लाकर गुरुद्वारा के पास सप्लाई देने जा रहे थे, तभी पुलिस ने मुझे गिरफ्तार कर लिया है। फिलहाल पुलिस गिरफ्तार किए गए तस्करों से गहनता से पूछताछ कर रही है। पूछताछ में जो भी निकल कर आएगा उस पर भी कठोर कार्यवाही की जाएगी। फिलहाल पकड़े गए दोनों तस्करों पर संबंधित धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर आगे की कार्यवाही कर रही है।
थाना सिधौली पुलिस द्वारा मुखबिर की सूचना के आधार पर दो व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया। इनमें एक के कब्जे से 240 ग्राम और एक के कब्जे से 150 ग्राम अफीम, कुल 390 ग्राम फाइन क्वालिटी की अफीम बरामद हुई है। पूछताछ पर इन्होंने बताया है कि एक व्यक्ति है जिससे निगोही क्षेत्र का रहने वाला, उससे लेके आए थे और जहां डिलीवरी होनी थी उसके बारे में बताया है। इनके बारे में भी पता करके इनके विरुद्ध भी कार्रवाई की जा रही है।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।